इस वीडियो के अंदर गाइस आपको दिखाऊंगा एक 90,000 में बहुत ही जबरदस्त PC build. अगर आपको आरजीबी की शोशाबाजी नहीं चाहिए, आपको ऐसा पीसी चाहिए कि भाई परफॉर्मेंस मिल जाए 90,000 में, बहुत ही जबरदस्त, तो आप इस PC build को चेकआउट कर सकते हो। बात करेंगे इन सभी कंपोनेंट्स के बारे में, तो वीडियो को एंड तक देखते रहना। So hello guys, welcome back to modxcomputers। मेरा नाम है सार्थक एंड आज आपको नब्बे हजार रुपए का PC build दिखाएंगे। बाकी इस PC build को ऑर्डर करा हमारे महेंद्र भाई ने, जो कि रहने वाले हैं उड़ीसा के। तो उड़ीसा में तो हम लोग इस पीसी को भेज ही नहीं, बाकी ऑल ओवर india हम लोग डिलीवर करते हैं। स्क्रीन पर आपको हमारे नंबर्स देखने को मिल जाएंगे seven zero double one eight zero five double zero one और nine four zero three eight nine zero two nine zero. ऊपर वाले नंबर पर कॉल व्हाट्सएप दोनों कर सकते हो, नीचे वाले नंबर पर सिर्फ जो है कॉलिंग अवेलेबल है। बाकी हमारी Sales Team आपको अच्छी तरीके से गाइड कर देगी आपके बजट रिक्वायरमेंट्स के हिसाब से आपको क्या लेना चाहिए। बाकी आप जा सकते हो डायरेक्टली हमारी Website के ऊपर, वहां पर आपको प्रीबिल्ड पीसी, कस्टम पीसी सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। कस्टम पीसी के पेज पर जाओगे तो अपने हिसाब से कंपोनेंट्स को सिलेक्ट करके डायरेक्टली वहां से ऑर्डर प्लेस कर सकते हो। चेकआउट पेज पे पे ओनली टेन परसेंट का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है, तो दस परसेंट पे करके आप अपने पीसी की बुकिंग कर सकते हैं। बाकी आप कहते हैं कि भाई हमको तो ऑफलाइन आकर के पीसी बाय करना है, तो आप हमारे ऑफलाइन स्टोर को आकर के विजिट कर सकते हैं। नेहरू प्लेस के अंदर आपको देखने को मिल जाएगा, two zero five second floor, Raja house building हमारा एड्रेस है। ऑफलाइन स्टोर विजिट करिए, आके अपने PC build कराएं। गूगल लोकेशन लिंक, एड्रेस, सारी चीजें आपको नीचे मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन के अंदर। अब शुरुआत करते हैं, बात करते हैं कंपोनेंट्स के बारे में। सबसे पहले बात करेंगे हमारे Processor के बारे में। Intel की तरफ से उनके लेटेस्ट थर्टीन जन के ऊपर बेस्ड थर्टीन फाइव हंड्रेड Processor का हम लोगों ने यहाँ पर यूज करा है, जो कि काफी बढ़िया परफॉर्मेंस के साथ में यहाँ पर आ, आता है। आपको फोर्टीन कोर्स एंड ट्वेंटी थ्रेड्स यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। कोर थ्रेड काउंट इस सीपीयू के साथ में काफी बढ़िया हमें यहाँ पर देखने को मिल जाता है। स्पेशली अगर आपका मल्टी थ्रेडेड जैसा कुछ भी अगर workload है तो भाई परफॉर्मेंस आपको काफी बढ़िया मिल जाएगी। अब इस Processor के साथ में जो Motherboard हम लोगों ने यहाँ पर पेयर करा है, ये आ जाता है हमारा एमएसआई की तरफ से उनका B seven sixty M bomber WiFi D D R five motherboard. Customer का बजट काफी कम था तो इसलिए थोड़ा सा लो बजट Motherboard यहाँ पर जो यूज करा गया है। B seven sixty M bomber WiFi D D R five, मतलब उनकी तरफ से ही थोड़ी सिलेक्शन थी कंपोनेंट्स की। बाकी हम तो इंसिस्ट आपको ये करते हैं कि जब आप थोड़ा सा मतलब इतने हायर कोर थ्रेड काउंट वाला ऐसा वाला कुछ सीपीयू लेते हो जिसकी थोड़ी सी मतलब पावर कंजम्पशन अच्छी खासी है, तो थोड़ा सा एक अच्छे ग्रेड का बोर्ड और महंगा वाला लो, मतलब this is enough for thirteen four hundred F. थोड़ा उससे अगर ऊपर लेते हैं तो कोशिश करें कि आप एम ए वाईफाई वाली जो सीरीज है एमएसआई की, आप उसमें वहां पर जाएं, तो वहां पर आपको वीआरएम सेक्शन थोड़ा और बेहतर देखने को मिलता है, जो कि आपके प्रोसेसर्स को और अच्छी तरीके से यहाँ पर हैंडल करता है। हालांकि थोड़ा बजट इशू था तो इसीलिए इसका यहाँ पर यूज करा गया। अच्छा, इस Motherboard में किया है कि थोड़ा सस्ता इसलिए भी है क्योंकि आपको सिर्फ दो ही RAM स्लॉट इस Motherboard में देखने को मिलते हैं। सो ये सब कुछ बातें हैं, ठीक है। बाकी फिर भी अच्छी तरीके से, डिसेंट तरीके से हमारी सीपीयू को यहाँ पर हैंडल कर रहा है, एज सच कोई भी प्रॉब्लम यहाँ पर नहीं आ रही है। वैसे इसके साथ में स्टॉक कूलर मिलता है हमें अपने Processor के साथ में, बट उसका यहाँ पर यूज नहीं करा है क्योंकि भाई काफी हॉट रन करेगा, तो हम लोग हम लोगों ने यहाँ पर डीप कूल की तरफ से उनका A G four hundred L E D air cooler का हम लोगों ने यहाँ पर यूज करा है, जो कि आप देख सकते हो Cabinet के जो फैंस है वो स्टैटिक आरजीबी के साथ में आते हैं, तो वैसे ही स्टैटिक आरजीबी आपको इसी के अंदर देखने को मिल जाती है। सो मतलब परफेक्ट मैच रहेगा। एज सच कुछ भी आरजीबी वगैरह कनेक्ट करके तो हमें कुछ बेनिफिट भी नहीं होगा। अब यहाँ पर RAM के बारे में बात करते हैं तो RAM टोटल हम लोगों ने यहाँ पर जो है थर्टी टू जीबी यूज करी है एक्सपीजी की हंटर, जो कि फिफ्टी टू हंड्रेड मेगाहर्ट्ज के ऊपर क्लॉक्ड है, सोलह सोलह जीबी की दो स्टिक्स जो कि परफेक्ट रहेगी। बत्तीस जीबी भाई कुछ भी काम हो, स्पेशली अगर आपका प्रोडक्टिविटी जैसा workload रहता है तो वहां पर तो एकदम परफेक्ट रहेगी। Graphics Card की तरफ बढ़ते हैं तो Graphics Card हम लोगों ने यहाँ पर गीगाबाइट की तरफ से उनका RTX 4060 and this is Windforce OC वाला वर्जन, तो इस Graphics Card का हम लोगों ने यहाँ पर यूज करा है, जो कि काफी अच्छा कार्ड है। 4060 आपको 2K पर काफी अच्छी Gaming यहाँ पर करा देगा एंड साथ ही साथ में अगर आप प्रोडक्टिविटी जैसा कुछ भी workload रहता है तो वहां पर भी आपका बड़े तरीके से यहाँ पर साथ निभाएगा। वीडियो editing करते हो जीपीयू एक्सेलरेशन आपको काफी अच्छा मिलेगा, तो editing आप 4K लेवल की बड़े आराम से यहाँ पर कर सकते हैं। जैसे कि हमने 13500 एंड RTX 4060 लगाया, तो 4K पर अगर आपको वीडियोस की editing वगैरह कुछ भी करना है बड़े तरीके से यहाँ पर हो जाएगा। एंड जैसे कि नब्बे हजार रुपए के अंदर ये सभी कंपोनेंट्स आ रहे हैं, तो भाई थोड़े से परफॉर्मेंस ओरिएंटेड कंपोनेंट्स है, जैसे कि RAM भी हमारी नॉन आरजीबी थी तो थोड़ा सा परफॉर्मेंस के ऊपर ज्यादा ध्यान यहाँ पर दिया गया है। अब भाई स्टोरेज के लिए हम लोगों ने यहाँ पर SSD and hard drive दोनों का यूज करा है। SSD हम लोगों ने यहाँ पर जो है MSI की तरफ से उनकी स्पेटियम M three seven one one T B की M dot two N V M E S S D का हम लोगों ने यहाँ पर यूज करा है। इसके अंदर विंडोज डालने के बाद भी अच्छी खासी स्टोरेज बचेगी। बाकी एडिशनल स्टोरेज के लिए यहाँ पर एक टू टीबी की Hard Drive का भी यूज करा गया है। जैसे आप अगर editing करते हैं या फिर एडिशनली आपको काफी सारे बड़े बड़े, आजकल तो भाई साइज काफी ज्यादा हो गया गेम्स का, तो इतने सारे गेम्स वगैरह स्टोर करने के लिए तीन टीबी स्टोरेज है जो कि इनफ रहेगी सभी कामों के लिए। अच्छा, Power Supply हम लोगों ने यहाँ पर जो है डीप कूल की तरफ से यहाँ पर यूज करी है एंड 650 वॉट इनफ रहेगी इन सभी कंपोनेंट्स के हिसाब से। तो डीप कूल की पीके सिक्स फिफ्टी डी जो कि 80 प्लस ब्रोंज सर्टिफिकेशन के साथ में यहाँ पर आती है, इस Power Supply का हम लोगों ने यहाँ पर यूज करा है। फाइनली बढ़ते हैं हमारी Cabinet की तरफ। Cabinet हम लोगों ने यहाँ पर यूज करी है बजट ओरिएंटेड एंटेक की तरफ से उनकी N X two nine two, front में आपको मेश देखने को मिल जाती है, स्टैटिक एलईडी आपको इसके अंदर देखने को मिल जाती है, रियर में एक नॉन आरजीबी फैन आपको यहां पर देखने को मिल जाता है। अच्छी बात Cabinet के बारे में यह है कि आपको प्री इंस्टॉल्ड चार फैंस मिल जाते हैं ताकि एयर फ्लो आपकी Cabinet के अंदर अच्छा बना रहे। ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी वाइज भी Cabinet काफी अच्छी है एंड प्राइस पॉइंट इसी वजह से Cabinet का जो है काफी कम है। ये Cabinet आपको लगभग थर्टी थ्री हंड्रेड रुपीज ओनली, सिर्फ तीन हजार तीन सौ रुपए में आपको ये Cabinet देखने को मिल जाती है। एयर फ्लो Cabinet के अंदर जो है अच्छा बना रहता है। बहुत ज्यादा स्पेंड अगर आपको Cabinet में नहीं करना है, आप इस Cabinet को यहाँ पर चूज कर सकते हो। बस तो गाइस यही था हमारा PC build. आपको कैसा लगा हमें नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर बताना। फिर से बताता हूँ, स्क्रीन पर आपको दोनों नंबर्स देखने को मिल जाएंगे, कॉल व्हाट्सएप कर सकते हो। इसके अलावा Website को विजिट कर सकते हो, Website के लिंक आपको नीचे मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन के अंदर एंड जो हमारा ऑफलाइन स्टोर है उसका गूगल लोकेशन लिंक, सारी डिटेल्स वो भी आपको नीचे मिलेगी डिस्क्रिप्शन के अंदर। मिलेंगे ऐसे एक और नए वीडियो के अंदर एक और नए कमाल के PC build के साथ में। तब तक के लिए यार थैंक्स फॉर वॉचिंग।